बहुत बढ़िया वाशन दिखाएगा फिर से एक पर सभी का बहुत बहुत दन्यवाद निजी धन्यवाद थैंक यू चेर्मेंट साहब आज सदन में नए सदन में चंद्रियान थ्री थर्ड तीसरे के बारे में चर्चा हो रही है और ये बहुत बड़ी हैं तो उसकी सभलता के बारे में और इसमें कोई भी मेरी ख्याल से कोई पार्टी की बात नहीं किसी भी सत्ता की बात नहीं और सब 140 क्रोड लोग उनका योगदान है और वो आज इस चीज़ से खुश है सर लेकिन इसके अलावा मैं एक बहुत बड़ा मुद्दा क्योंकि ये बहुत जरूरी है सदन में और देश के सामने रखना आपने समय दिया है टाइम दिया है हमारी जो भी इंडियन फॉरेंट फॉरेंट पॉलिसी रही है वो सर चाहे जवालना नेरू जी से लेके हमारे अब प्राइम निस्टर मोदी जी हमारी हमेशा नौन अलाइनमेंट मूवमेंट की तरफ हम हमेशा चले हैं और खास तोर पे अगर मैं बात करूँ कांग्रिस पार्टी की उसने भी इस पे बहुत कड़ा स्टैंड लिया है जो अक्रेडियन प्राइम निस्टर ने ट्रूडो ने वहाँ पे अपनी पार्लिमेंट में बोला है और मैं एक सिक हूँ इसलिए आज खड़ा हूँ सिक एक बहुत ही एमोशनल एक कौम है और उसको जान बूज के क्योंकि एमोशनल है और इस इस देश की अजादी में उनका सबसे बड़ा लोर लहा है इसलिए कोशिच की जाती है भी उसे कैसे धुरार डाले उसमें उसको कैसे तोड़े हैं जी और बहुत ही मजबूत कौम है जिसने लाखों में अपनी शहादत दी देश के लिए और सर हमने क्योंकि इतनी मजबूती पाई हमने हमेशा चाहे अब रशिया हो अपनी लाइन ली है चाहे चाईना हो अपनी लाइन ली है रशिया युकरेन की चाहे लड़ाई चल रही है उसमें भी हमने अपनी लाइन लेके रखिया और चाहे सर नाटो फॉर्सीज है वो ज़्यादा एक तरह मदद कर रही थी लेकिन फिर भी हमने अपना लेके रखा हमारे देश ने इंडिया ने अपना लेके रखा ये प्राइम निस्टर अपने सदन पार्लीमेंट में पोल के हमारे देश के खलाब बोल रहा है हमारे प्राइम निस्टर के गेंस्टर उसने बोला है तो सर इसी तरीके ये ट्रोडो साब ट्रोडो साब के पिता जी जब प्राइम निस्टर थे इसी तरीके से कुछ मिलिटेंट उन्हें कनिश्क आपको जाद हो गया कनिश्क एर बंब लास्ट हुआ था जिसमें तीन सो से जादा लोग मरे उसकी इन्वेस्टिगेशन आज तक पूरी नहीं हुई ये जो निजर एक बहुत बड़ा खूनकार टेरिस्ट है जो मेरे ग्रेंट फादर का सैसीनेशन जिसने कि है सर उसमें जकतार हवारा उसका राइड हैंड था जिसको सर इन्हों ने वहां पे पना दी और वो खुद एक नशे की वार में ड्रग की वार में और गैंग्स्टिगेशन भी चल रही है और अरोप हमारे देश की एजन्सियों पे लगा दिया और ये कहा गया वहां पे एक मैं उसका नाम भी इस पार्लिमेंट में लेना नहीं चाहता जो दूसरा एक टेरिस्ट पन्नू नाम है उसका सर उसने ये अलान कर दिया भी कनेडा में हम हिंदूओं को नहीं रहने देंगे कितनी बड़ी दरार डालने की कोशिश की है मैं दो मिनट में अपनी बात खत्म कर लेडा उनको वहां पे पना दी हुई है उनको वहां पे उनको रखा हुए है और सारा ड्रग हमारे पंजाब में और इंडिया में वहां से बेज रहे हैं और जितने गुर्दवारे हैं सर जहां गुरू गरंस है पंजाबीयों ने जहां जो भी गुरू नानक देब जी को मा मंतरियों को जाता है इसलिए हो आदा परसेंट लोगों के हक में वो बियान दे रहा है जहां तक सिखों की बात है सब 99.5% हमारे लोग वहां पे बिजनस करते हैं लाखों एकड जमीन है बिजनस है सर उनका कारोबार हैं बड़े से बड़े मैं इस सदन में उन से कहना चाहता ह भी टूडो को उनकी पार्टी को जहा के कहें आप अगर क्यों मैं क्यों कह रहा हूं क्योंकि हिंदोस्तानियों ने यहां आना है पंजाबियों ने यहां आना है यहां से रिश्टदारों ने वहां जाना है आज सर साथ लाख बच्चे हमारे पढ़ रहे हैं वहां पे लाख तो किसका नकसान होगा तो इसलिए सारे हिंदोस्तानियों को मुँ तोड़ वहां पे जवाब देना चाहिए हमें बताएं अगर बही अगर आपका जहाज खराब हो गया यहां पे 36 गंटे आप गर्मी में बैठे रहे इसमें हमारी गलती है आप वहां जाके पार्लीमेंट में ऐसे ब्यान दे रहे हो तो मैं एक बात जरूर कहूंगा हम सिक्षा जहाज खराब हो गया ता बताओ सर फिर सदन से सर रिक्वेस्ट कर देते हैं भी नया हम ले देते हैं अब अब सर वो बातें नहीं रही रही है हमारे तरफ से देश के तरफ से एक प्लेन उनको ले जाने क तो उस चीज़ को क्योंकि सर इस से भी अब भारत सरकार के फॉरेंड पॉलिसी को सपोर्ट कर रहे हैं बिलकुल सर अगे बढ़िए एक बात आखी सर एक बात हो सर एक जब भी सिखों को क्योंक बीच में लेके आते हैं जब सर अगर उनको वो कहें कोई कनेडियन उनका कोई भ पाया है तो हम एक दिन में वापस वहां करेंगे लेकिन पंजाब में आप सिद्धू मुसे वाले का नाम समने सुना है उसका सर कहां से कतल हुआ और कहां से हुआ और वो कहां बैठा है वो करेड़ा में बैठा है जो भी किलिंग पंजाब में हो रही है वो सारी के सारी गैं जो आदा परसेंट लोग है 99.5 परसेंट जो आदा परसेंट लोग है वो टूडो साब के पास हैं क्यों क्योंकि गुर्दवारे से नशे का जो पंजाब में खेल चल रहा है वो सारे का सारा पैसा जो वो टूडो साब के पास जा रहा है चाहे जी 20 हो चाहे कोई और हो उसमें स सबसे जरूरी बात क्या होती है विटेरिजम को कंट्रोल करना है इस बात से जो इसवार टूडो साब ने की है इस से इंटरनेशनल शबी क्रेडा की कहीं रहेगी नी पर क्रेडा तो एक पपेड है सर उस देश का ये सब कुछ सीये के अशारे पे हो रहा है भी आज चलो मैं नहीं लेना चाहता लेकिन आज हिंदोस्तान वो देश नहीं है जो सत्तर सार पहले था आज जवाबना है नेरु जी से लेके मौदी ते जी तक मनमौन सिंग जी तक ये हमारा ठीक है सर पर उसकी इतनी हिम्मत नहीं है पर मैं ये कह दूँ एंड में जो यहां तक देश आज हमारा पहुंचा है अब हमारा देश दुनिया की ताकत है इन देशों से जुकने वाला नहीं हम पन्नू जैसे को सर्जीकल स्ट्राइक करके वहां से भी उठा सकते हैं अगर ये गल्ट फेमी में के लेडा जा कोई देश ना रहे और सिक्खों को बांटने की कोशिश करेंगे तो बहुत मूं तोड़ जवाब उनको हमेशां दिया जाएगा और इस बाँ आपने टाइम दिया मैं आपका बहुत अबाद पर गटटबाद मान्या मंत्री जितंदर सिंग जी